वावणसी के श्विवाम लक्षमी नराण मारवाडी हिंदू अस्पताल में शनिवार को डायलेसिस विभाग का सियम्योगी आदितनात ने शुभारम किया इस अवसर पर मुख्यमंत्वी ने कहा कि 1916 का वर्ष पेहत महतुपूर था जब पंडित मदन मोहन मालविया ने काशी हिंदू विश्विद्याले की स्थापना की और इसी वर्ष काशी की विदा इस्थली गौदेलिया में भी मारवाडी अस्पताल की स्थापना हुई यह अस्पताल अपने इस्थापना की समय से निरंतर चिकित्सा सेवा में मानफता की मिसाल पेश कर रहा है और इसी कड़ी में डायलेसिस के खर्च से परिशान मरीजों के परिवार की हालत को देखते हुए अस्पताल ने मात्व 500 रुपे में उच्च कोटी की डायलेसिस यूनिट की शुरवात की अस्पताल में मशीन के साथ अत्याधूनिक और उप सिस्टम भी लगाए गया है डायलेसिस विंग के उद्घाटन के साथ मुखे मंत्वी यूगी आधितनात ने मरीज का हाल भी जाना और पूर्वी यूनिट को देखकर उसकी परिशन साकी मुखे मंत्वी ने कहा कि आज भी मात्व 10 रुपे के परचे पर इलाज करना बड़ी सेवा है जो आप लोग करें है ये बाबा विश्वनात की नगरी है